एक बार एक गरीब सपेरा घने जंगल से होते हुए अपने घर को जा रहा था अंधेरा होने से पहले ही वो घर पहुचना चाहता था जिसके चलते वो काफी तेजी से आगे बढ़ रहा था जंगल काफी घाना और भया वै था जिससे वो काफी दरा हुआ मैसूस कर रहा था तभी उनके सामने एक साप का घर दिखाई देता है वो सपेरा वहाँ पर अपनी बींग से मदूर संधीद बजाना शुरू कर देता है और वो काफी समय तक मदूर आवाज में बींग बजाता रहता है सपेरा के बींग की मदूर आवाज सुना कर उस बींग से एक नाग बाहर आता है जिसे देखते ही सपेरा बींग बजाना बंद कर दिया और वो नाग देवता को प्रसंद होकर नाग देवता ने सपेरा को एक वरदान मांगने के लिए कहा फिर सपेरा ने कहा हे नाग देवता मैं बहुत खुश हुआ आपके दर्शन पाकर इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए बस इतना ही चाहता हूँ कि आप इस लोग का सदा कल्यान करें ऐसा ही होगा कहे कर नाग देवता वहां से गायब हो गया